हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins My World. इसके ऊपर मैं एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन देना चाहती हूँ क्योंकि बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स हैं जो पहली बार इस वीडियो को देख रहे होंगे, तो उनके लिए मैं बता दूँ कि ये मेरी एक अनसक्सेसफुल प्रेगनेंसी की स्टोरी है जिसमें मेरा एक बेबी बॉय हुआ था जो जो कि अब इस दुनिया में नहीं है। तो मेरी कुछ गलतियाँ या डॉक्टर्स की गलतियाँ या सिचुएशन की गलतियाँ, ऐसी चीज़ें हुई हैं मेरे साथ जो मैं अपने एक्सपीरियंस से आप तक अपनी व्यूज़ पहुंचाना चाहती हूं अपने वीडियोस के थ्रू। तो मैं ये चाहती हूं कि आप ऐसी इस तरह की गलतियां तो नहीं कर रहे हैं, इसलिए मेरे चैनल बनाने का मेन मकसद यही है कि जितना ज़्यादा हो सके ये अवेयरनेस को फैलने दिया जाए। और मुझे पूरा विश्वास है आप लोगों के ऊपर कि आप इस तरह की वीडियो जो मैंने बनाई है, ये जो पूरी कंप्लीट सीरीज़ है, बहुत काम की है, तो अपने आसपास लोगों को ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि क्या पता एक शेयर से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है। जाने अनजाने उनसे बहुत सारी गलतियां हो रही हैं जो कि हम लोग नहीं जानते हैं कि वो किस तरह की गलतियां कर रहे हैं। तो एक बार अगर आप मेरी स्टोरी जानना चाहते हैं तो इसके ऑलरेडी तीन पार्ट बन चुके हैं, तो आप जाके मेरे प्लेलिस्ट जिसका नाम है माय फर्स्ट प्रेगनेंसी सहर्ष के नाम से, तो आप उस प्लेलिस्ट में जाइए और शुरू से जो वीडियोस है सबको देखिए। और बिलीव मी दोस्तों, ये आपके लिए बहुत काम की होगी। इसलिए रिक्वेस्ट आपसे यही करूंगी कि भले आप इस वीडियो को लाइक मत करिएगा, लेकिन शेयर बहुत ज़्यादा कर दीजिएगा, क्योंकि मैं दिल से चाहती हूँ कि मेरे साथ जो हुआ वो और किसी के भी साथ नहीं हो। तो स्टार्ट करती हूँ वीडियो। और देखिए, ऑडियंस रिटेंशन मेरा 50 से 60 परसेंट ही आया था, तो ऑब्वियस सी बात है कि लोग लास्ट वाली बातें भूल गए हैं, उनको उन्होंने वो स्किप कर दिया, देखा नहीं। तो इसलिए मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगी कि जो लास्ट तक भी कंप्लीट आप बात समझिए, क्योंकि वही चीज़ें मुझे फिर नेक्स्ट वाली वीडियो में, नेक्स्ट कड़ी में समझाना पड़ता है। तो ये बेहतर है कि आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, क्योंकि चीज़ें आपको समझ में नहीं आएंगी अगर आप स्किप करिएगा तो। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि आप शुरू से देखिए। मैं जो लास्ट मेरी जो बात थी वो मैं कंप्लीट अभी से स्टार्ट करती हूँ, मैं जहाँ पर एंड मैंने किया था वहाँ से स्टार्ट करती हूँ। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि क्यों इतना ज़रूरी होता है ग्यारह से तेरहवां हफ्ता। तो देखिए, ग्यारह से तेरहवां हफ्ता उस ऐसा टाइम होता है जिसमें डॉक्टर्स आपके NT Scan करते हैं। जी हाँ, अब बहुत सारे लोगों का सवाल होगा कि अभी NT Scan कहाँ से आ गया, इसकी क्या ज़रूरत है और हम लोग को क्या ज़रूरत है, ये जिसके साथ कोई प्रॉब्लम होता होगा वो लोग करें। लेकिन मैं आपको बता दूं, मेरी उम्र उस समय 22 साल की थी जब मेरी ये पहली प्रेगनेंसी हुई थी। और ऐसा नहीं है कि नॉर्मल प्रेगनेंसी थी, नॉर्मली कंसीव हुआ था, सब कुछ हुआ था, लेकिन जो चीज़ मेरे साथ हुई थी कहीं वो आपके साथ ना हो जाए, इसलिए मैं आपको ये सारी जानकारियाँ दे रही हूँ। तो देखिए, ये जो NT Scan है, आपके मन में ये क्वेश्चन आएगा कि मैं क्यों कराऊं, मैं क्यों कराऊं, तो नहीं, एक सिंपल सा ultrasound है, इसको आपको कराने में किसी भी तरह का कोई हर्ज नहीं है। अगर डॉक्टर्स आपको बोलते हैं या नहीं बोलते हैं, let them think according to themselves, लेकिन फिर भी आपका ये कर्तव्य बनता है अपने बच्चे के प्रति कि आप उनसे सामने से पूछिए। जैसे ही आपका ग्यारहवां हफ्ता होता है, बारहवां हफ्ता होता है, आपको उनसे पहले ही कंसल्ट करना है कि डॉक्टर क्या हम NT Scan करा सकते हैं, आप इसे प्लीज़ प्रिस्क्राइब कर दीजिए। क्योंकि देखिए NT Scan एक नॉर्मल ultrasound है, ऐसी बात नहीं है कि आपको रेडिएशंस हार्मफुल करेंगे। देखिए जितनी बार भी आप ultrasound कराइए, ये आपके बच्चे के लिए कम्प्लीटली सेफ होता है, इसलिए आप जितने मतलब कोई दिक्कत नहीं है आप जितनी भी बार करा रहे हैं, तो एक बार और सही आपको ऐसा लगता होगा क्यों कराना, but it is very necessary. अभी तो डॉक्टर्स भी इतने ज़्यादा वो हो गए हैं, बहुत ज़्यादा जागरूक भी हो गए हैं, बताने भी लगे हैं, लेकिन वो एक ऐसा टाइम था उस समय डॉक्टर्स ने मुझे सामने से आके ये बातें नहीं बोली थी कि ग्यारह से तेरहवां हफ्ता कितना ज़रूरी होता है NT Scan को लेके। तो देखिए NT Scan आखिर होता क्या है। पहली बात, NT Scan एक नॉर्मल सी ultrasound होती है, इसमें किसी तरह का कोई पेन नहीं होता है, ना ही इसकी रेडिएशन से आपको किसी तरह का हार्म है। देखिए एक्सरेज जो होते हैं उसमें आपको रेडिएशंस का हार्म होता है, लेकिन ये एक सिंपल सा साउंड वेव्स होता है जिससे कि हमारे गर्भ में जो पल रहा जो बच्चा है, जो फीटस है, उसके बारे में हम लोग बहुत सारी जानकारियाँ ले सकते हैं। अब ये NT Scan में स्पेशल जानकारी होती क्या है, जो बच्चा होता है, जो फीटस होता है, जो ग्यारह से तेरह हफ्ते का होता है, उसके नेक के पास यानी गर्दन के पास एक nuchal translucency उसको बोलते हैं, उसमें एक लिक्विड होती है जिसको वो लोग मेज़र करते हैं, तो उसकी एक कोई परफेक्ट वैल्यू होती है। अभी मैं वैल्यू समझाने नहीं बैठूंगी, आप बस नॉर्मल रेंज बता देती हूँ कि जो आपकी नॉर्मल रेंज है उसमें होनी चाहिए। अगर एबनॉर्मल रेंज आती है तो ज़्यादा चांसेस ये बनते हैं कि कुछ जो बेबीज़ हैं उनमें किसी तरह का जेनेटिक डिसऑर्डर आ सकता है। तो बेहतर यही है कि आप अपने डॉक्टर से खुल के सामने ही उनसे पूछिए कि क्या हमको ये कराना चाहिए, और वो अगर नहीं भी बोलेंगे तो उनको प्रिस्क्राइब करने में कुछ नहीं जाता है, तो एक बार उनसे ज़रूर लिखवा लीजिएगा, अपने जो भी आप फॉलो अप करा रहे हैं एक बार ज़रूर करवाइए। और देखिए ये एक ऐसी चीज़ है, इसमें कंप्लीट आपको जानकारी तो नहीं मिलेगी कि डिसऑर्डर है या नहीं है, लेकिन फिर भी आपको अस्सी परसेंट तक आपको मोटा-मोटा आइडिया हो जाता है। और अस्सी परसेंट एक बहुत बड़ा ही वैल्यू कह सकते हैं, क्योंकि अगर किसी तरह की, भगवान न करे किसी में किसी तरह की जेनेटिक डिसऑर्डर अगर आती है तो वो अस्सी परसेंट चांसेस है कि उस समय पता चल जाता है। और अगर मान लीजिए खुदा ना खास्ता अगर किसी भी पर्सन के साथ ऐसा हो जाता है, उनकी अच्छे से रिपोर्ट नहीं आती, कुछ एबनॉर्मल रिपोर्ट्स आ जाती है, तो उनको क्या कराना चाहिए, उनको डबल मार्कर टेस्ट भी कराना चाहिए और एन टेस्ट भी कराना चाहिए। तो उसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ज़रूर बताऊंगी कि क्या होती है ये टेस्ट। लेकिन सबसे पहले अगर आप इस हफ्ते में गुजर रहे हैं या आपने प्रेगनेंसी प्लान किया है या फिर अगर आप प्रेग्नेंट हुए हैं तुरंत, तो ये जहन में ज़रूर रखिए, कैलेंडर पे भी लिख लीजिए कि आपका। और देखिए जहाँ तक बात है ग्यारह से तेरहवां हफ्ता, तो एक मोटा मोटा मैंने बताया है, लेकिन अगर एंटी की बात की जाए जो nuchal translucency होती है वो बारह हफ्ते में उसकी क्लियर पिक्चर आती है। अब जैसे मैंने सेकंड प्रेगनेंसी की मैं बात कर रही हूँ, हमने ग्यारह हफ्ते में जब मैं चली गई थी तो डॉक्टर ने बोला कि नहीं आप एक हफ्ते के बाद आइए, क्योंकि बारहवां हफ्ता एकदम परफेक्ट टाइम होता है आपकी एंटी को देखने के लिए। लेकिन फिर भी ये वेरी कर सकता है, जैसे ग्यारह हफ्ता तीन दिन से लेके आप तेरह हफ्ता तक भी जा सकते हैं, तेरह हफ्ता एक दो दिन तक इधर उधर जा सकते हैं। तो इतना घबराने की बात नहीं अगर आपसे मिस हो गया है, बस भगवान से यही दुआ करिए कि सब कुछ नॉर्मल होगा। और देखिए ऐसी बात नहीं है कि सबके साथ बुरा होता है, बट फिर भी आठ सौ ऐसी प्रेगनेंसीज होती हैं जिसमें एक प्रेगनेंसी इस तरह की डिसऑर्डर लिए होती है। तो क्यों ना हम लोग अभी से जागरूक हो जाएं। और देखिए जागरूक होने में क्या हर्ज है, अगर डॉक्टर से हम सामने से खुल के बोल रहे हैं, मान लीजिए भगवान ना करे कि एट हंड्रेड जो प्रेगनेंसीज है, सेवेंटी नाइन, सेवन नाइन्टी नाइन जो भी पर्सन है उनके साथ सब कुछ अच्छा होगा, लेकिन खुदा ना खास्ता एक किसी के साथ ऐसा कुछ हो जाए तो उसका जिम्मेदार कौन है? उसकी जिम्मेदार सिर्फ माँ बाप है, डॉक्टर साहब की जिम्मेदारियां नहीं लेते हैं। तो प्लीज़ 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 जो मैंने ये जो मेरी पहले जो वीडियोस है उसको आप देखिए, फिर आपको ये बातें कोरिलेट आप करिएगा। तो ये रिक्वेस्ट मैं आपसे ज़रूर करूंगी कि शुरू से लेके वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिए। एक एक बात कौन सी मैं इंपॉर्टेंट बोल दूंगी मुझे खुद नहीं पता होती है कि मुझे कौन सी मिनट पे क्या बोलना होता है। तो रेगुलरली मुझे फॉलो करिए, मैं डेफिनेटली इसके ऊपर रेगुलर वीडियो बनाऊंगी और बहुत काम की वीडियो है दोस्तों, मैं एकदम दिल से बोल रही हूँ, बहुत काम की वीडियो है, प्लीज़ देख लीजिएगा। रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you so much for watching Twins My World.